Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा profitable strategy लेके आया हूं जो इंट्राडे में काम करेगी, Nifty में, Banknifty में, इंडेक्स में और स्टॉक्स में भी आप इसको देख सकते हो। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल जो बहुत लोगों की डिमांड होती है कि Banknifty में जो लोग ट्रेड करते हैं उनके लिए कुछ strategy बताओ, जो ऑप्शन बायर्स है, जो फ्यूचर में ट्रेड करना चाहते हैं, स्पेशली जो ऑप्शन बायर्स है। आपको पता है कि बायर्स के लिए quick momentum वाली strategy होनी चाहिए कि जिससे उनको पता चल सके कि मार्केट यहाँ से फॉल होने वाला है, बढ़ने वाला है और कब हमको Entry लेनी है, क्या करनी है। तो इस strategy का नाम है inside candle. ओके, तो inside candle क्या होती है, हमको किस तरह से इस पे ट्रेड करना है, ये कोई भी इंडिकेटर वाली strategy नहीं है, प्योर प्राइस एक्शन और कैंडल स्टिक्स पर बेस्ड ये strategy है। और मैं आपको बैक टेस्टेड करके बताऊंगा, और सिर्फ मेरी बात मत मानना, आप खुद भी बैक टेस्टिंग करके देखना कितनी ज़्यादा एक्यूरेसी वाली ये strategy है। तो आपको इंट्राडे में बहुत ज़्यादा काम आएगी और मैं ये गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। लेकिन आपको इसको सही से ट्रेड करना है। तो किस तरह से सही से ट्रेड करना है, कब Entry, कब exit, स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए और कौन से टाइम फ्रेम में इसको यूज़ करना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट वो हो जाता है कि कौन से टाइम फ्रेम में हम इसको स्पॉट करें, तो ये मैं आपको बताऊंगा। ओके, तो हो गया। अभी मैं आपको बताता हूँ कि inside candle क्या होती है। तो ये देखिए, inside candle strategy को स्पॉट करने के लिए सबसे पहले आपको लगाना पड़ेगा 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम। ओके, चार्ट पर आपको लगाना है कभी भी 15 मिनट का टाइम फ्रेम। इससे नीचे आप जाना मत, क्योंकि बहुत ही ये काम नहीं करेगी, ऐसे समझ लीजिए। 15 मिनट्स में आ जाइए, 15 मिनट्स, 30 मिनट्स, 45 मिनट्स, 1 आवर में तक आप देख सकते हो इसको। ओके, डेली में भी देख सकते हो, लेकिन वो बहुत बड़ा हो जाएगा। हम इंट्राडे का सोचेंगे 15 मिनट्स, 30 मिनट और मैक्सिमम 1 आवर। तो ये हो गया। स्टार्ट आपको कहाँ से करना है, 15 मिनट से करना है। आपको सिर्फ 15 मिनट्स का चार्ट लगाना है Banknifty, Nifty, अगर आप इंडेक्स, फ्यूचर या ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो। ओके, तो ओके, तो आप क्या होता है, जब भी चार्ट मूव करता है, प्राइस मूव करती है, तो जहां पर भी आपको इस तरह की बड़ी कैंडल दिखती है, अगर ये रेड कैंडल है तो इसका मतलब ये एक बेरिश कैंडल है। इसके बाद हमको स्पॉट करना है एक छोटी कैंडल इस तरह से, जो इस कैंडल के इनसाइड में बनी होनी चाहिए। वो ये, ये जो छोटी कैंडल है ये इसको क्रॉस नहीं करनी चाहिए कहीं से भी, और ये इसके 50% के नीचे अगर होगी तो ये ज़्यादा अच्छा होगा। ओके, तो ये आपको देखने से पता चल जाएगा। मैं आपको चार्ट पर भी बताऊंगा कि किस तरह से ये दिखता है। तो ज़रूरी नहीं है कि ये इतना ही, मतलब इतनी ही रहनी चाहिए और ये रेड रहनी चाहिए, ग्रीन रहनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मार्केट बेरिश है तो बेरिश मार्केट में आपको इस तरह का साइन ढूंढना है।
ये कैंडल आपकी ग्रीन हो सकती है या रेड भी हो सकती है। ओके, ये देखिए मैं आपको ये बता देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो आपको। ये देखिए ये कैंडल हो सकती है रेड या फिर ये कैंडल हो सकती है ग्रीन। ओके, inside candle ढूंढनी है आपको, ज़रूरी नहीं कि इतनी ही लेंथ वाली चाहिए, ये और इस तरह की भी कैंडल हो सकती है। ये देखिए ये एकदम इस तरह की, एक मिनट, एक बड़े विक के साथ आई हुई कैंडल, ये देखिए ये इस तरह की कैंडल भी हो सकती है। आपको बस ढूंढना है कि ये कैंडल इसके इनसाइड में होनी चाहिए और इस तरह से होनी चाहिए कि थोड़ा इस कैंडल के 50% के नीचे ही अगर खुलती है, बंद होती है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये इसका कोई ऐसा कंपलसरी चीज़ नहीं है कि ये रेड होनी चाहिए या ग्रीन होनी चाहिए। ओके, मेन कैंडल है, बड़ी रेड कैंडल आपको देखनी है, एक बड़ी रेड कैंडल, बेरिश कैंडल। उसके बाद आपको देखनी है इस टाइप की कोई छोटी कैंडल, रेड हो या ग्रीन हो। ओके, अगर ये सेटअप आपको कहीं भी दिखता है तो अब एंट्री कहाँ पे लेनी है आपको। ओके, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए एंट्री आपको लेनी है इस, ये जो बड़ी कैंडल है इसको जब ये क्रॉस करेगी, ओके, ये इसका मैं ब्लैक कर देता हूँ, जब भी यहाँ पे और मोमेंटम होगा और जब ये क्रॉस करेगी, क्रॉस करते ही आपको एंट्री लेना है। आप पुट बाय कर सकते हो या आप फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हो या आप कॉल सेल कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे आप एंट्री लोगे तो इसका टारगेट क्या होगा? मिनिमम टारगेट हमारा होगा ये कैंडल की जो लेंथ है उसका डबल नीचे। ओके, ये वन इस टू वन, ये देखिए इतना टारगेट आपको मिल सकता है। जितना देखिए जब अब जब तक आप बिगिनर हो तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा जितनी ये कैंडल है उसका ही नीचे प्रोजेक्ट कर लीजिए, तो इतना आपको टारगेट मिलना चाहिए इसका। तो मैं ड्रॉ करके बताता हूँ। आपने यहाँ पे सेल किया, रुको मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पे एंट्री, ये हो गई एंट्री। ओके, ये हमारी एंट्री पॉइंट है। ओके, ये जो ब्लैक लाइन दिख रही है, जैसे ही इस कैंडल के लो को ये क्रॉस करेगा, ओके, ये तो कैंडल बन गई, नेक्स्ट कैंडल या इसके बाद वाली कैंडल जब भी इसको क्रॉस करेगी, पहले आपको ये पूरा सेटअप बनने देना है। ओके, 15 मिनट के दो कैंडल, ये एक बड़ी कैंडल 15 मिनट की और ये एक छोटी सी inside candle 15 मिनट की ही। ओके, तो ये जैसे इस कैंडल को क्रॉस करेगा आपको एंट्री लेनी है और आपका टारगेट रहेगा, मैंने आपको बता दिया है, जितनी ये बड़ी कैंडल है उतना ही नीचे आपका टारगेट रहेगा। ओके, सेलिंग के साइड में। और इसका स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा? जब तक आप एक बिगिनर हो तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा अभी आपको मैं बड़ा स्टॉप लॉस तो नहीं बोल सकता हूँ, जनरली इस कैंडल के ऊपर स्टॉप लॉस होता है, लेकिन अगर ये सेकंड थर्ड कैंडल में फ्लो में निकल जाता है तो आप आपके स्टॉप लॉस को यहाँ पे ट्रेल कर सकते हो इस कैंडल के ऊपर। वो थोड़ा एडवांस कंसेप्ट है, लेकिन फिलहाल आपको बड़े प्रॉफिट्स मिलेंगे इससे। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आपको इस तरह की कैंडल ढूंढनी है, inside candle ढूंढनी है, एंट्री लेनी है। स्टॉप लॉस आप यहाँ पर रखिए और जैसे ही ये मोमेंटम करता है तो आप आपका स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो यहाँ तक। ओके, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है इसमें, जब ये इनसाइड बनती है तो इस तरह से मूव करता है वो प्राइस। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ये देखिए, तो ये इनसाइड तो बन गई, थोड़ा बहुत ऊपर जाता है फिर नीचे आता है। तो आपको एंट्री कहाँ लेनी है, ये बनने के बाद नहीं, जब ये क्रॉस करता है इस कैंडल के लो को तब आपको एंट्री करनी है। ओके, तो ये किस तरह से, मैं आपको और एक एग्जांपल बता देता हूँ कि किस तरह से भी हो सकता है। बेसिक हमको क्या ढूंढना है, ये ढूंढना है, ये सेटअप ढूंढना है हमको, और ये बहुत डेली मिलता है हमको ये सेटअप, और ये किस तरह से काम करता है, इसकी एक्यूरेसी क्या होती है, ये भी मैं आपको बताऊंगा Charts पर। ओके, तो बेसिक आपने समझ लिया, ग्रीन कैंडल, सॉरी रेड बड़ी कैंडल बेरिश साइन के लिए, और उसके बाद एक ग्रीन या फिर रेड कोई भी हो सकती है, इट्स नॉट कंपलसरी कि ये रेड ही हो या ग्रीन ही हो। तो ये कंसेप्ट आपको चार्ट पे ढूंढना है। ऑपोजिट फॉर बुलिश साइड, तो बुलिश साइड में आपको क्या देखना है, एक बड़ी ग्रीन कैंडल देखनी है, इस, इस तरह से एक बड़ी ग्रीन कैंडल, इस पे थोड़ी बहुत, एक मिनट, इस पे थोड़ी बहुत इस तरह से अगर विक दिखती है तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए, ये एक बड़ी ग्रीन कैंडल हो गई। ओके, तो अब हमको क्या देखना है, जैसे हम यहाँ पे देख रहे थे, तो यहाँ पे हमको देखना है अपर साइड में एक inside candle देखना है हमको। ये रेड हो सकती है या ग्रीन भी हो सकती है। तो ये हमको आ, मतलब कोई कंपल्शन नहीं है कि रेड होनी चाहिए या ग्रीन होनी चाहिए, तो ये बस inside candle होनी चाहिए बुलिश साइड के लिए। ओके ओके, तो ये देखिए, ये हो गया हमारा बेरिश के लिए सेटअप और ये हो गया हमारा बुलिश के लिए बाइंग की तरफ सेटअप। जब ये इस कैंडल के हाई को ब्रेक करेगा इस तरह से आके, तब आपको यहाँ पे एंट्री करनी है और आपका टारगेट रहेगा ये जितनी कैंडल है उसका ऊपर। फिलहाल आप बिगिनर्स हो तो आपको ये एक इस कैंडल के जितना टारगेट मैं बता रहा हूँ, मिनिमम टारगेट इतना आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद अगर मार्केट ज़्यादा मूव करता है तो आपको इसका डबल ट्रिपल भी मिल सकता है। सेम विथ बेरिश साइन, जितना आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट किया है उतना तो लेना ही है, फिर आपको एसएल आपका ट्रेल कर देना है यहाँ पे, ताकि मिनिमम रिस्क में आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवॉर्ड ले सको। ओके, तो यहाँ पे आपका टारगेट हो गया। और फिर नीचे आप देख सकते हो, आप जितना पेशेंसली ट्रेड करते हो करते हो तो, तो आप इसको होल्ड भी कर सकते हो। ओके, तो चलिए ये तो आपको पता चल गया कि जब मार्केट गिरता है तो हमको ये सेटअप ढूंढना है, जब मार्केट ऊपर जा रहा है ये सेटअप ढूंढना है, और फिर हमको उस हिसाब से कॉल बाय या फ्यूचर्स बाय या सेल, पुट बाय या सेल, ये हम देख सकते हैं। ओके, तो अब Charts पर चलते हैं कि किस तरह से ये काम करता है। मैं आपको बताऊंगा कैसे ये मोस्ट प्रॉफिटेबल हो जाता है। तो सबसे पहले हम Nifty के चार्ट में देखते हैं। तो Nifty के चार्ट में <clears throat> ये देखिए, सबसे पहले क्या क्राइटेरिया बताया था मैंने, 15 मिनट टाइम फ्रेम खोलना है। ओके, 15 मिनट्स टाइम फ्रेम खोल दिया है। <clears throat> तो ये देखिए आज का ये चार्ट है। तो मैं आज और ऐसे दो तीन एग्जांपल्स बताऊंगा, पहले आज से स्टार्ट करते हैं। ओके, तो ये 15 मिनट्स की फर्स्ट कैंडल, सेकंड कैंडल, फिर हमको ये देखिए क्या दिखा, यहाँ पे हमारा सेटअप हमको दिख चुका है। ये देखिए मैंने आपको क्या बताया था, <clears throat> ये आपको देखना था एक रेड कैंडल, ये उसके बाद inside candle, और फिर जब ये क्रॉस करता है इस कैंडल के लो को तब आपको लेना था। स्टॉप लॉस आपका रहेगा ये, और टारगेट आपका मिनिमम इस कैंडल का डबल। ओके, ये नीचे हो गया ये फर्स्ट और ये सेकंड। ये देखिए ये डबल टारगेट आपको मिलेगा। लेकिन फर्स्ट सबसे सेफ्टी क्या है, जब आपको ये इतना मिनिमम फर्स्ट टारगेट मिल चुका है तब आपको ट्रेल कर देना है आपका एसएल यहाँ पे या, या एंट्री पे भी कर सकते हो, और फिर आप ज़्यादा टारगेट के लिए वेट कर सकते हो। तो आज आपको कितना बड़ा टारगेट मिला ये देखिए, इस छोटे से सेटअप में इतने से स्टॉप लॉस में आपको टारगेट देखिए कितना बड़ा मिला है। यहाँ से यहाँ तक आया था मार्केट, ये देखिए ये विक बना है यहाँ तक, वो सपोर्ट जोन था। तो इसलिए अभी आप बिगिनर हो तो आप इसको प्रैक्टिस करो। तो मैंने क्या किया आज <clears throat> मैं आपको बता देता हूँ, मैंने Banknifty में ट्रेड किया, वो किस तरह से किया ये भी बताता हूँ। ओके, तो ये आपने Nifty में देखा inside candle, फिर और एक inside candle, जब तक ये इसके लो को ब्रेक नहीं करता है उसके बाद यहाँ पे 10 भी अगर inside candle बनते हैं तभी भी आपको जब भी ये क्रॉस करेगा तब लेना है आपको। ओके, और स्टॉप लॉस रहेगा इस कैंडल के ऊपर का। ओके, ये अगर यहाँ से ऊपर चला गया तो आपको एंटर नहीं करना है, ये यहाँ से इतना मूव करके फिर क्रॉस करेगा तो आप ले सकते हो इसको। ओके, <clears throat> तो ये हो गया Nifty का। अब मैं आपको Banknifty में बहुत सारे एग्जांपल्स बताऊंगा। तो ये देखिए Banknifty में भी सेम सेटअप था, ये देखिए ये आपने देखा ये हमारा सेटअप स्पॉट हो गया है, इसका लो ये था इस इतने से स्टॉप लॉस में। ओके, तो मैं आपको बता देता हूँ कि टारगेट और एंट्री मैंने किस तरह से ली थी इसमें और मैंने क्या बाय किया था। <clears throat> ये देखिए, ये हमारा inside candle मिल, मिल गया हमको। हमको क्या करना है, हमको इसमें शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करनी है। ये देखिए, ये हो गया। अगर आप फ्यूचर सेल करना चाहोगे तो फ्यूचर कर सकते थे। ये देखिए, मैंने समवेयर अराउंड इसको यहाँ पे बुक कर लिया था। ये देखिए थर्टी वन टू हंड्रेड का पी आप बाय कर सकते थे इस लेवल पे। ये देखिए, ये टेन थर्टी की ये कैंडल है, ये टेन थर्टी की कैंडल है। तो ये जैसे ही इसको क्रॉस करती है, ये देखिए, मैं फाइव मिनट्स में बता देता हूँ आपको टेन थर्टी की कैंडल। ओके, ये समवेयर अराउंड यहाँ पे मैंने पी बाय किया था वन नाइन्टी, वन नाइन्टी एट पे, मेरा वन नाइन्टी एट पे एग्जिट हुआ था। और ये जब विक बन रही थी तो यहाँ पे समवेयर अराउंड थ्री वन फाइव पे मैंने एग्जिट किया था। तो ये आप देख सकते हो कि किस तरह से एक प्रॉफिटेबल ऑप्शन बायर को भी सेटअप मिल सकता है। ज़रूरी नहीं कि आप ऑप्शन सेल ही करो, सबके पास उतना कैपिटल नहीं होता, ये मैं मानता हूँ। तो ये एक बहुत ही प्रॉफिटेबल सेटअप हो जाता है inside candle, और जैसे ही लो ब्रेक करेगा आपको ले लेना है छोटे से स्टॉप लॉस में। ओके, रिवॉर्ड देखिए कितना बड़ा है। अब हम चलते हैं और कहाँ पे हमको ये सेटअप दिखता है उस जगह पे। <clears throat> ये देखिए, ये ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को और एक बड़ा फॉल आया था। ये एक और एक एडवांस कंसेप्ट है, आपने सिर्फ अभी तक बेसिक देखा था। ये देखिए, ये बड़ी रेड कैंडल हमको मिल गई, फिर inside candle भी हमको मिल गई, तो ये हमारा सेटअप तो मिल गया हमको। मैंने आपको क्या बताया, जब ये इसका लो क्रॉस करेगा विदाउट आपके स्टॉप लॉस को टच हुए, तो इसने क्या किया, इनसाइड तो बनाया मगर ये इस तरह से ट्रैवल किया इसने ऊपर, लेकिन ये इसने इस बड़े कैंडल के हाई को ब्रेक किया है क्या, नहीं किया है, मतलब ये अभी भी वैलिड है हमारा सेटअप। ओके, ये सेटअप हमारा वैलिड है। तो हमको क्या करना है, बस ये लेवल मार्क करनी है हमको, और जब भी ये इसको क्रॉस करेगा तब आपको आपका ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, शॉर्ट करना है। फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हो, कॉल सेल कर सकते हो या पुट बाय कर सकते हो। ओके, इसका रिवॉर्ड आप देख देखोगे तो कितना ज़्यादा है ये देख लीजिए आप। इसका स्टॉप लॉस आपका रहेगा यहाँ पर। ओके, अभी ये इतना बड़ा इसने मोमेंटम कर दिया तो आप इसके ऊपर भी लगा सकते थे, ये जो स्विंग है इसके ऊपर तो, तो यहाँ पे लगा देंगे। ओके, रिवॉर्ड देख लीजिए आपको कितना बड़ा मिल रहा है। रिस्क रिवॉर्ड आप देखोगे कि ये परफेक्ट है, इससे ज़्यादा परफेक्ट सेटअप आपको कहीं भी मिल नहीं सकता। आपको बस क्या करना है, आपको बस एक बड़ी रेड कैंडल ढूंढनी है अगर आप शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो तो। उसके बाद एक inside candle, ओके कंफर्म हो गया हमारा सेटअप। अब ट्रेड कब लेना है, जब ये इस बड़े कैंडल का लो ब्रेक करेगा। ब्रेक किया, ये देखिए मोमेंटम हुआ। लेकिन अगर ये पहले ही अगर इसको कर दिया तो फिर बाद में हमको ट्रेड नहीं लेना, ओके, फिर ये चला जाएगा ऊपर। लेकिन जब तक ये इसके हाई को ब्रेक नहीं किया और पहले इसने इसके लो को ब्रेक कर दिया है, ट्रेड ले लेना है। ओके, तो अभी और थोड़े सेटअप्स हम देख लेंगे और कहीं दिखते हैं क्या। आपको बस डेली चार्ट खोलना है और ले लेना है। ये देखिए सुबह सुबह 15 मिनट में आपको ये कितने सारे सेटअप्स मिल रहे। देखिए ये एक और एक, मैंने आपको क्या बताया था, <clears throat> बड़ी रेड कैंडल, inside candle, फिर और एक inside candle चलेगी, और 10 भी बनेंगे तो चलेगा, लेकिन इसके ऊपर नहीं बननी चाहिए। ओके, ये इनसाइड बन गई, फिर उसके बाद 10 बनेगी। ट्रेड हमको कहाँ लेना है, इसके लो को क्रॉस करते ही। तो ये देखिए लो, लो को क्रॉस किया, हमारा एसएल, एक मिनट में इसको हटा देता हूँ। ओके, हमारा एसएल कहाँ था, यहाँ पे था। लो को क्रॉस कर दिया इसने, फिर ये देखिए यहीं पे हॉल्ट किया, हॉल्ट किया, और फिर ये देखिए डबल मोमेंटम, इसका डबल मिल गया आपको। ओके, इस कैंडल को नीचे प्रोजेक्ट कर लीजिए, आपको आपका टारगेट मिल चुका है। ओके, और जैसे ये थोड़ा बहुत मोमेंटम करना चालू करे, एसएल को आप ट्रेल कर देना ताकि रिस्क कम हो जाए, रिवॉर्ड ज़्यादा हो जाए। इसी तरह से ट्रेडिंग होती है। सिंपल सेटअप है ये, एकदम सिंपल सेटअप है, लेकिन आपको इसको प्रैक्टिस करनी है। ओके, इसकी कोई ड्रॉबैक नहीं है, छोटे एसएल में काम होता है हमारा, स्टॉप लॉस हिट भी होता है, लेकिन 10 बार आपको बहुत बढ़िया मिलेंगे। ये देखिए अभी यहाँ पे inside candle तो बनी थी, मैं आपको और एक बता देता हूँ। ये देखिए बड़ी रेड कैंडल बनी थी और इसने inside candle भी बनाई थी, लेकिन इसका जो लो है ये थोड़ा सा नीचे क्रॉस कर दिया था। देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि क्रॉस नहीं करना चाहिए, ये इसके अंदर ही क्लोज होना चाहिए, यहाँ तक या यहाँ तक, लेकिन ये क्रॉस नहीं करना चाहिए। तो ये क्रॉस कर दिया और ऊपर से सपोर्ट जोन भी था। ओके, तो क्रॉस नहीं करना चाहिए बिल्कुल, ये कैंडल के इनसाइड रहने चाहिए ये। ओके, इस तरह का रहेगा तभी आपको जब ये क्रॉस करेगा तो ट्रेड लेना है। ये कैंडल क्रॉस नहीं करना चाहिए, इसके थर्ड वाली कैंडल क्रॉस करना चाहिए, ये आपको याद रखना है। पूरा सेटअप आपको बनने देना है, एक बड़ी कैंडल, उसके बाद inside candle. और भी हम ट्रेड देख लेते हैं, चलिए। तो अभी हम देखेंगे कहाँ पे हमको inside candle मिला था। ये देखिए <clears throat> तो ये देखिए ये और एक हमको inside candle मिल गई यहाँ पे। हमको बस Banknifty या Nifty खोल के चार्ट देखते रहना है, जब हमको ये सेटअप मिलेगा तभी ट्रेड करना है, रोज ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है आपको। और आपको बिल्कुल मतलब ऐसे फोर्स ट्रेड ओवर ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए। ओके, तो ये देखिए रेड कैंडल, inside candle, ये तो और भी बेरिश कैंडल है तो और अच्छी बात है। इसको क्रॉस किया, ये देखिए टारगेट देखिए तो क्लियरली आप देख सकते हो कि जहाँ पे भी आप कितना भी बैक टेस्टिंग कर लो, इसको पीछे जाइए, आप Charts देख लीजिए, ये सेटअप मोस्ट profitable सेटअप हो जाता है। तो आपको इससे पता चलता है कि एटलीस्ट आपको टारगेट पता चलता है और मार्केट यहाँ से नीचे गिरने वाला है या ऊपर जाने वाला है, ये हमको इजीली पता चल जाता है। ओके, तो ओके, हमने बेरिश साइन के बहुत सारे ट्रेड देख लिए देख लिए हैं। अब थोड़े बाइंग के साइड देखते हैं हमको मिलते हैं क्या। ओके, तो बाइंग के साइड हम ढूंढते हैं अभी कोई किस तरह से ये काम करता है। अभी तो ये फ़िलहाल ये देखिए और एक हमको मिल गया, बेरिश साइड ही मिला है, लेकिन ये देखिए, ये देखिए inside candle और इसका टारगेट देखिए कितना बड़ा हो गया। ओके, तो आप खुद इसको बैक टेस्टिंग कर लीजिए, खुद प्रैक्टिस कर लीजिए और ये कितना ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो जाता है ये आपने देख लिया। ये देखिए बाइंग के साइड हमको मिल गया, तो इसको मैं थोड़ा हटा देता हूँ। तो ये देखिए बड़ी सी ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद एक inside candle बनी। Doesn't matter it's a green और रेड कैंडल, ये कोई भी कैंडल हो सकती है। फिर ये इनसाइड परफेक्ट बनी, उसके बाद तीसरी कैंडल भी इनसाइड बन गई। ये देखिए इसने इसका लो ब्रेक किया कि नहीं किया। फिर ये जब इसका हाई क्रॉस करेगा तो ये देखिए टारगेट देखिए आपको यहाँ तक टारगेट मिल गया। तो ये इस तरह से काम करता है। आपको ओवरऑल ट्रेंड आपको देखना है, मार्केट ऊपर जा रहा है या मार्केट नीचे जा रहा है। अगर ऊपर जा रहा है तो आपको बड़ी ग्रीन कैंडल और inside candle ढूंढनी है, मार्केट नीचे जा रहा है तो बड़ी रेड कैंडल और एक inside candle ढूंढनी है। ये एक सिंपल सा सेटअप है, मोस्ट प्रॉफिटेबल। खुद इसको बैक टेस्टिंग कीजिए, आप खुद प्रैक्टिस कीजिए और ज़रूर आप इसमें प्रॉफिटेबल रहोगे। और कमेंट करके बताना अगर आप इसको ट्रेड करते हो और आपका प्रॉफिट होता है तो ज़रूर बताना। और कोई भी क्वेरीज आपको हो तो मुझे ईमेल कर देना आप, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ये मैं गारंटी देता हूँ आपको, ये strategy आप इसको बार बार प्रैक्टिस कीजिए। ऐसा नहीं कि आज आपका ऐसे हिट हुआ तो कल नहीं करोगे, ज़रूर आप इसको ट्रेड करना रेगुलर करोगे तभी आपको रिजल्ट दिखेंगे। देखिए स्टॉक मार्केट में कोई भी strategy हंड्रेड परसेंट नहीं होती है। ओके, किसी का भी आप कोई भी सेटअप देख लीजिए, सेटअप से पैसा मतलब रेगुलरली बनाओगे ऐसा नहीं रहता, लेकिन ये strategy होती है। इसको आप दस बार ट्रेड करोगे तो छः से सात बार आपका बड़ा प्रॉफिट होगा, दो से तीन बार आपका छोटा सा स्टॉप लॉस जाएगा ना। स्टॉप लॉस देना तो एक रूल ही है मार्केट में, इससे हमको डरना नहीं चाहिए स्टॉप लॉस देने के लिए। ओके, तो that's it for today's video guys. Video को ज़रूर लाइक कर देना और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना जो जो ट्रेडिंग में इंटरेस्टेड है और जिनको इंडिपेंडेंट ट्रेडर बनना है।
ओके, तो that's it for today's video guys. चलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, और चैनल को सब्सक्राइब करना क्योंकि मैं डेली मार्केट एनालिसिस वीडियोस भी बनाने वाला हूँ। अब ये देखिए बाइंग के साइड में मुझे और एक मिल गया, यहाँ पे वही ढूंढ रहा था मैं, बड़ी रेड कैंडल, inside candle, ये देखिए इसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस था, ये बड़ी रेड कैंडल, फिर इनसाइड इनसाइड इनसाइड, और जब इसने इसको क्रॉस किया तो मोमेंटम देखिए, ये देखिए पोजिशनल भी आप ले सकते थे कुछ, ये देखिए, ये देखिए यहाँ से कितना, ओ माय गॉड, ये देखिए आप खुद देख सकते हो इसको। तो चलिए, लेकिन अब मैं ज़्यादा आपको बोलूँगा नहीं कि आप इतना कैप्चर कर सकते थे, सब लोग बोलोगे कि कोई नहीं कर सकता, मैं मानता हूँ, लेकिन अगर आप ले लेते यहाँ पे तो कितना ज़्यादा प्रॉफिटेबल आपको होता है ना। तो बस यही बताना चाहता था कि ये प्रॉफिट ये काम करता है, आप खुद भी इसको बैक टेस्टिंग कीजिए, मेरे बताए हुए बातों पे विश्वास मत कीजिए, लेकिन खुद आप ये स्ट्रैटेजी यूज़ कीजिए, ये मैं आपको सजेस्ट करूँगा। Okay guys, thank you so much for watching this video, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। Okay guys, thank you.